Block fitting. अब आते हैं Block Fitting पर। अगर फास्टनिंग के दिखने से कोई परेशानी नहीं आ रही तो फिर सरफेस या सतही फिटिंग का इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके लिए कोई भी मशीन की जरूरत नहीं पड़ती। ये पीवीसी से बने होते हैं। Block Fitting के लिए 5 mm की ड्रिल से होल करें, स्लीव्स डालें, फिर स्क्रूज को फिक्स स्लीव्स पर कसें। इन्हें एक बार स्क्रू करने के बाद बोर्ड से कई बार खोले बिना खोला या बंद किया जा सकता है। Block Fitting 17 mm से लेकर 35 mm मोटाई के जोड़ के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। जॉइंट्स और भी तरह के होते हैं, जैसे कि एल्की स्क्रू और बैरल बोल्ट। ये बहुत मजबूत और टिकाऊ जोड़ लगाता है। ये कई तरह की लंबाई और मोटाई में उपलब्ध है। इसे लगाने के लिए 7 mm और 10 mm मोटाई की ड्रिल बिट की जरूरत पड़ती है। एल की स्टड स्क्रू लगाने के लिए साइड पैनल में 7 mm मोटा क्रॉस स्लॉट ड्रिल करें। फिर बॉटम पैनल में 5 mm से 6 mm मोटाई का पायलट होल ड्रिल करके स्क्रू को कस दें। इस स्क्रू को 18 mm से 35 mm मोटाई के बोर्ड में जॉइंट लगाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। स्टड स्क्रू एक बहुत मजबूत और टिकाऊ जॉइंट देता है और इसकी खासियत यह है कि बार बार खोलने और कसने पर भी MDF को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता और जॉइंट भी काफी मजबूत रहता है।